यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
आज हिमाचल बुधवार को एक बार फिर से बर्फबारी की चपेट में आ गया। पहाड़ों की रानी शिमला, पर्यटन नगरी मनाली और मैक्लोडगंज समेत रोहतांग, जलोड़ी, केलांग, डलहौजी, कुफरी और मंडी जिला के कई इलाकों में बर्फबारी हुई। हिमपात के बाद कई क्षेत्रों में जनजीवन अस्त-व्यस्त हो गया है। नेशनल हाईवे कुल्लू-मनाली और शिमला-रामपुर समेत प्रदेश भर में 303 छोटी बड़ी सड़कें बंद हो गई हैं। हिमाचल पथ परिवहन निगम ने एक हफ्ते तक मनाली से चलने वाली लंबी रूटों की बसों को अब कुल्लू से चलाने का फैसला लिया है। एचआरटीसी की 100 से अधिक बसें जगह-जगह फंसी हुई है जबकि 500 रूट ठप हैं। किन्नौर और मंडी के सिराज में आज छुट्टी घोषित कर दी गई है। ताजा बर्फबारी से प्रदेश के छह क्षेत्रों में न्यूनतम तापमान माइनस में रिकॉर्ड हुआ है। अधिकतम तापमान भी 4 से 5 डिग्री कम हो गया है। प्रदेश में भी शीतलहर तेज हो गई है। आपको बता दें कि 2 और 3 मार्च को भी सूबे में दोबारा भारी बारिश और बर्फबारी की चेतावनी जारी की गई है। गुरुवार को प्रदेश भर में मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है। पहली मार्च को कुछ क्षेत्रों में बारिश बर्फबारी होने की संभावना जताई जा रही है। पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी से जनजीवन अस्त-व्यस्त हो गया है। वहीं पर शिमला की बात की जाए तो यहां पर बारिश बर्फबारी से जनजीवन अस्त-व्यस्त हो गया है। यहां घूमने आए पर्यटक जहां बर्फबारी का लुत्फ उठा रहे हैं, तो वहीं पर बारिश बर्फबारी ने स्थानीय लोगों की समस्याओं को बढ़ा दिया है। लगातार बर्फबारी हो रही है। आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं, चारों तरफ केवल सफेदी ही सफेदी दिखाई दे रही है। पूरा हिमाचल बर्फ की सफेद चादर से लिपटा हुआ है और बर्फबारी से अब कहीं ना कहीं स्थानीय लोगों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, परेशानियां हो रही है। फिर चाहे बात कामकाज की की जाए, घरों से बाहर निकलने की हो, स्कूल की हो, सभी को अब बर्फबारी सताने लगी है। बर्फबारी के शुरू वाले दिनों में यही बर्फबारी लोगों के लिए वरदान साबित हुई थी। किसानों की फसलों के लिए, बागवानों की फसलों के लिए बर्फबारी अच्छी मानी जा रही थी, लेकिन अब लगातार बर्फबारी हो रही है। पिछले 15 सालों का रिकॉर्ड इस बार तोड़ा गया है। मार्च महीना शुरू होने वाला है, लेकिन अभी भी आशंका जताई जा रही है कि 1 से 3 तारीख तक मौसम खराब हो सकता है, बारिश हो सकती है, पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी हो सकती है, जिसकी वजह से अब स्थानीय लोगों का घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। और आपको ये भी बता दें कि बर्फबारी की वजह से यातायात भी ठप हो गए हैं और सभी सड़कें बंद हो गई हैं।
जिसकी वजह से एचआरटीसी की भी कई बसों के रूट बदलने पड़ गए हैं और स्कूलों में भी छुट्टी घोषित कर दी गई है क्योंकि बहुत भारी मात्रा में बर्फबारी हो रही है। और आपको बता दें 303 सड़कें बंद हुई हैं और कई ऐसी बसें हैं जिनके रूट बदल दिए गए हैं। तो कहीं ना कहीं इससे अब लोगों को आने जाने में भी परेशानी होगी। फिर चाहे कामकाज की बात की जाए, व्यापार से जुड़ी बात हो या फिर सफर की बात हो, सभी में परेशानी बढ़ने वाली है। अभी आपने शिमला की तस्वीरें देखी, अब हम आपको किन्नौर की तस्वीरें दिखाते हैं जहां पर भारी बर्फबारी से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। किन्नौर की तस्वीरें आपको दिखा रही हैं जहां पर भारी बर्फबारी हो रही है। ये माना जा रहा है कि फरवरी के अंत यानी कि आज लास्ट दिन है, आज भी बर्फबारी हो रही है, लेकिन आगे भी मार्च की तीन तारीख तक ये संभावना जताई जा रही है कि बर्फबारी हो सकती है। मैदानी इलाकों में भी बारिश होगी जिसका प्रभाव कहीं ना कहीं स्थानीय निवासियों पर पड़ेगा क्योंकि कामकाज में दिक्कत होगी, घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि ठंड का स्तर भी लगातार बढ़ता जा रहा है। ठंड तापमान लुढ़कता नजर आ रहा है। अब लोगों को ठंड की वजह से भी कामकाज करने में परेशानी हो रही है। स्कूलों में भी छुट्टी घोषित कर दी गई है, बच्चों का भी स्कूल जाना मुश्किल हो गया है। तो कहीं ना कहीं अब इस बर्फबारी की वजह से लोगों की मुसीबतें बढ़ती नजर आ रही है। अभी आपने किन्नौर की तस्वीरें देखी, अब हम आपको मनाली की तस्वीरें दिखाते हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि पहाड़ों और घरों पर बर्फबारी हो रही है। तो लगातार पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी हो रही है, जगह-जगह अलग-अलग क्षेत्रों में बर्फबारी का दौर देखने को मिल रहा है। फिर चाहे बात शिमला की हो, बात किन्नौर की हो, मनाली की हो, जगह-जगह बर्फबारी हो रही है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, घरों की छतें बर्फ की सफेद चादर से ढकी हुई है, चारों तरफ सफेदी ही सफेदी है। और आपको बता दें बर्फबारी की वजह से कहीं ना कहीं अब लोगों के जीवन पर इसका असर पड़ने लगा है क्योंकि रोजाना के कामकाज में या फिर व्यापार को लेकर या स्कूली बच्चों को लेकर बात की जाए तो उन लोगों को बर्फबारी की वजह से परेशानी अब हो रही है। यही बर्फबारी जिसका पहले पर्यटक लुत्फ लेते नजर आ रहे थे और किसान इसे वरदान के रूप में देख रहे थे क्योंकि ये माना जाता है कि ये बर्फबारी फसलों के लिए अच्छी होती है, लेकिन अब यही वरदान कहीं ना कहीं मुसीबत का सबब बनता जा रहा है क्योंकि यातायात के साधन ठप हो गए हैं, सड़कें बंद हो गई है, स्कूल में छुट्टियां घोषित कर दी गई है, लोगों का घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है, कामकाज करने में दिक्कत आ रही है। तो कहीं ना कहीं इस बार की बर्फबारी लोगों के लिए समस्या खड़ी कर रही है।
मनाली के बाद हम आपको नाहन के हरिपुर की तस्वीरें दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितनी भारी बर्फबारी हुई है। बर्फबारी से पहाड़ों पर सफेद चादर बिछ गई है। ये तस्वीरें भी आप देख लीजिए। लगातार बर्फबारी की वजह से लोगों का घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। चाहे आप पहाड़ी क्षेत्र के किसी भी क्षेत्र की बात कर लें, शिमला की बात कर लें, किन्नौर की बात कर लें, मनाली की बात कर लें, जगह-जगह बर्फबारी देखने को मिल रही है। यानी कि पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी का दौर जारी है। बर्फबारी रुकने का नाम नहीं ले रही। मौसम विभाग की ओर से अलर्ट जारी किया गया है और जितने भी पर्यटक हैं अब वो भी जो बर्फ का लुत्फ उठाने आए थे वो भी अब फंस गए हैं, क्योंकि यातायात के साधन ठप हो गए हैं। 303 सड़कें पूरी तरह से बंद हो गई है। एचआरटीसी की बसें हैं जो कम से कम 500 से ज्यादा बसें ऐसी हैं जो बर्फ की वजह से फंसी हुई हैं और कुछ बसें ऐसी हैं जिनके रूट बदल दिए गए हैं। और आपको ये भी बता दें कि पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी की वजह से अब लोगों को मुसीबत होनी शुरू हो गई है। नाहन के हरिपुर के बाद हम आपको सिरमौर की तस्वीरें दिखाते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि भारी बर्फबारी हो रही है। इस बर्फबारी से इलाके में ठंडक बहुत ज्यादा बढ़ गई है। सिरमौर की भी तस्वीरें आप देख लीजिए। पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी हो रही है, सिरमौर में भी बर्फबारी हो रही है। वहां पर भी ठंड का स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है, तापमान लुढ़कता नजर आ रहा है। कई बसों के रूट भी बदल दिए गए हैं। जगह-जगह की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। पूरे क्षेत्र जहां-जहां बर्फबारी हो रही है, लगातार तस्वीरें आपको अलग-अलग क्षेत्र की दिखाई जा रही है कि बर्फबारी का कहर किस तरह से लोगों पर बरपा है। अब तस्वीरों में आप देख सकते हैं, सफेदी के अलावा आपको कुछ भी नजर नहीं आएगा। ना पेड़ नजर आ रहे हैं, ना घर नजर आ रहा है, ना रास्ते नजर आ रहे हैं, क्योंकि बर्फबारी की सफेद चादर चारों तरफ बिछी हुई है। और आपको बता दें, इसी बर्फबारी की वजह से लोगों को समस्याएं हो रही हैं। हालांकि मौसम विभाग की ओर से अलर्ट जारी कर दिया गया है और ये माना जा रहा है कि 3 मार्च तक अभी भी बर्फबारी और बारिश हो सकती है, ये संभावनाएं जताई जा रही हैं। वहीं लाहौल घाटी में लगातार हो रही बर्फबारी से सामान्य जनजीवन पूरी तरह से प्रभावित हुआ है। घाटी के दूरदराज इलाकों में 6 से 10 फीट तक बर्फबारी हो चुकी है और अभी भी बर्फ गिरने का सिलसिला जारी है, जिससे तोद घाटी, चंद्रा घाटी और पटनन घाटी का मुख्यालय केलांग से सड़क संपर्क कट चुका है। वहीं जिला मुख्यालय के लोगों की हालात खराब हैं। हालांकि संबंधित विभाग के मजदूर और मशीन रास्ते में बर्फ हटाने का बर्फ हटाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं पर लगातार बर्फबारी और रास्ते खराब होने के कारण लाहौल स्पीति का मुख्य बाजार केलांग में सन्नाटा पसरा हुआ है। लोग अपने घरों के भीतर ही रहने को मजबूर हो गए हैं, क्योंकि बर्फबारी बहुत ज्यादा हो रही है और पूरी तरह से रास्ते भी बंद हो गए हैं। हालांकि मजदूरों और मशीन की सहायता से रास्ते खोलने का प्रयास किया जा रहा है ताकि लोगों को परेशानी ना हो।